उत्रागन के उतरकाशी में जिला मुख्याले से मातर 3 किलो मेटर की दूरी पर डांग गाओं के ग्रामिन बून-बून पानी के लितरस्ते वे नजर आ रहे हैं पानी की किला से जूच रहे हैं और ग्रामिन पिछले कई दिनों से पानी की मांग को लेकर धरना प्रतर्शन भी कर रहे हैं ग्रामिनों का कहना है कि पानी की समस्या को लेकर ग्रामिन काफी लंबे समय से परिशान है उन्होंने कई उच्छ अधिकारियों को ग्यापन सौपकर अपनी समस्या भी रखी है लेकिन किसी ने भी इस समस्या की और अपना ध्यान नहीं दिया है आपको बता दे कि उत्राखन के उत्तरकाशिस से खबर है जहां पर बुन-बुन पानी के रितरस्ते हुए नजर आ रहे हैं ग्रामे आपको बता दे कि पानी की मांग को लेकर ये धरना फिदर्शन कर रहे हैं और लगातार उनका कहना भी है कि हमने कई बारुच्छ अधिकारियों को इसे लेकर ग्यापन भी सौपकर है लेकिन किसी भी अधिकारी का ध्यान इस ओर नहीं गया है देखे लगातार जिस तरीकी से गर्मी भी पढ़ रही है और कहीं न कहीं से नदी और नौले जो है सूथते जा रहे हैं जिसकी वज़े से ये पानी की समस्या बन रही है और जब अत्यदिक बारिश होती है तब भी जो जलशोत हैं वो तूट जाते हैं और ऐसे में पानी की समस्या खड़ी हो जाती है आप इसी को लेकर देखिए पानी की मांग को लेकर लगातार ग्रामिन धरना प्रदर्शन कर रहे हैं और चार दिन से आपको बदा दे पिछले चार दिन से ये लोग धरना प्रदर्शन कर रहे हैं कितना जारे कितनी बार ग्यापन सौब चुके हैं उच्छा अधिकारियों को लेकिन इनकी तरफ कोई भी घ्ञान अधिकारियों की तरफ से नहीं दिया जा रहा है नहीं चलेगा नहीं चलेगा भष्टाचार में गाउं बचवा अंदुलन में बेठा हूं आज हमें यहां दस्वान है अभी तक हमारी बातों को कोई भी अधिकारी हमारी बातों को कोई संग्यान नहीं ले रहे हैं और मैं मीडिया की तरफ से जो चाहता हूं कि इन अधिकारियों पर अपना संजा चलाए और इस चीज को बाव ना दे कि जो हमारे या जो दस दिन से हम लोग यहां बैठे हैं अगल बगल के गाउं के लोग भी आ रहे हैं और अभी तो खाली एक ही गाउं का आंदुलन चल रह